Doctor Pandey, doctor A K Pandey हैं, बच्चों के डॉक्टर हैं। डॉक्टर पांडे, gorakhpur का जिक्र नेशनल मीडिया में हर साल एक और वजह से आता है, दिमागी बुखार। क्या है सर ये दिमागी बुखार?
जी।
इसका इलाज नहीं है, ये यहीं पर क्यों होता है? क्या दिक्कत क्या है, कहां पे दिक्कत है?
जी, दिमागी बुखार gorakhpur या पूर्वांचल की बहुत बड़ी समस्या है। बड़ा दुख ये है कि इतनी भयंकर समस्या कभी भी
क्या होता है सर इसमें? ये बच्चों को ही होता है, बड़ों को होता है, दिमाग में बुखार?
नहीं, होने होने को तो किसी को भी हो सकता है, लेकिन बच्चे ज़्यादा पीड़ित रहते हैं। पंद्रह साल की उम्र तक के बच्चों में दिमागी बुखार होने की संभावना बहुत ज़्यादा होती है। इस पर कोई एक बड़ा मैप होना चाहिए स्टेट गवर्नमेंट का, खास तौर से कोई ऐसी प्लानिंग होनी चाहिए कि जिस तरह से
क्या प्लानिंग होनी चाहिए? डॉक्टर ए एन सिंह है यहां पर, आर एन सिंह.
देखिए, जो ये इनकेफ्लाइटिस की बात है, दो तरह की है और ये 40 साल से मासूमों को एक साल में कम से कम अगर पूर्वांचल की बात करते हैं तो तकरीबन 5000 बच्चों को मारती है, तकरीबन।
पांच हजार हर साल।
जी जी जी, हर साल 40 साल से। वजह मैं बता दूं, 500 बच्चे जो आपको यहाँ मेडिकल कॉलेज में मरने वाले दिखाई देते हैं, इसी तरह यहाँ पे 150 नर्सिंग होम है। अगर एक एक नर्सिंग होम में एक एक बच्चा साल भर में मरता है, गोरखनाथ चिकित्सालय है, रेलवे हॉस्पिटल है, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल है, फिर इस जिले की सी एच सीज हैं, पी एच सीज हैं, झोला छाप डॉक्टर हैं, सब फिगर खाली gorakhpur की कंपाइल करेंगे तो 1500-2000 वो हो जाएंगी। फिर देवरिया, बस्ती, महाराजगंज, कुशीनगर, संत कबीर नगर, ये जो जिले हैं, इन सब के आंकड़ों को जो ऑफ the record है, अगर वाकई आप संकलित करेंगे तो ये कम से कम मौतें 5000 शायद मैं कम कह रहा हूं।
सर इतनी बड़ी संख्या की वजह क्या है?
इसकी वजह यह है, न जाने क्यों government is I mean thought to be the mother of the society and I mean citizen. इस सरकार का भी नारा है, मेरा कोई राजनीतिक पहलू नहीं है ये।
जी जी, खुल के कहिए।
हाँ, इस सरकार का ये नारा भी है, minimum government and maximum governance. I salute this नारा, this is very good नारा, but, but I want to say, पिछले ढाई तीन सालों में ये जो एक कागज आप देख रहे हैं, ये 10 साल से हम लोग मांग रहे थे, जिसके लिए हम लोगों ने खून से खत लिखे, होलिया का जो है उदाहरण पेश किया। लगातार प्रतिदिन साढ़े तीन से चार घंटे मैं इस, इस प्रोजेक्ट पे काम करता हूं। अल्टीमेटली बहुत कुछ करते करते मैं संक्षेप में ये बताना चाहता हूं, भारत सरकार ने यह कार्यक्रम बना दिया, 2012 में बना दिया।
National programme for prevention and control of Japanese encephalitis.
हाँ, नीप, नीप, जी जी, ये 2012 में बना, पिछली सरकार ने बनाया।
और उसको इसलिए रिलीज नहीं किया कि उसका मिशन यूपी फेल कर गया। बहुत अच्छी सरकार थी, ये भी बहुत अच्छी सरकार है, मेरे सरकारों से कुछ लेना देना नहीं है। बस मैं ये जानता हूं चूंकि हम जनता हैं, इसलिए हम लोगों ने ये जनता का घोषणा पत्र भी जारी कर दिया है। ये मेरा ख्याल है कि गंगा को, राजनीतिक गंगा को सीधी दिशा में बहाने का एक, एक नाकाम कह सकते हैं या कामयाब प्रयास।
सर, कतई कतई नाकामयाब नहीं होगा डॉक्टर सिंह, जब तक हमारे जैसे नौजवान हैं, आपके जैसे बुजुर्ग हैं, कैसे नाकामयाब हो सकता है? आप इतनी उम्र होने के बावजूद अपनी लड़ाई लड़ रहे हैं और ये आपकी व्यक्तिगत लड़ाई नहीं है, ये gorakhpur की, इस पूरे अंचल, पूर्वांचल की लड़ाई है। क्या है डॉक्टर सिंह का घोषणा पत्र? 2014 में ही बना हुआ national programme for prevention and control of encephalitis तत्काल लागू हो, प्रिवेंशन का काम जनवरी फरवरी से शुरू हो, तभी सकारात्मक नतीजे आएंगे। केंद्र व प्रदेश दोनों सरकारें, जैसे एक ने एम्स का ऐलान किया और दूसरे ने जमीन दी, दोनों सरकारें मिलकर काम करें। सर, जब बच्चों की मौत आती है तो वो ये नहीं देखते हैं कि उनके मम्मी पापा ने कहां बटन दबाया था, ठीक है ना? तो ये पूरे सबकी दिक्कत है। और मौतों का सरकारी आंकड़ा, इसमें भी on the record off the record, एक बुजुर्ग यहां कह रहे हैं पांच हजार बच्चे इस अंचल के मर जाते हैं। मेरे ख्याल से तो ये सबसे बड़ा चुनावी मुद्दा होना चाहिए साहब। कितने बड़े-बड़े काबिल डॉक्टर, वकील क्या-क्या नहीं निकल सकते हैं।